हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं आप सब अच्छे होंगे। आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं class 10th Economics का चैप्टर नंबर 1, अ, जिसका नाम है development. ठीक है, सबसे पहले समझते हैं development होता क्या है। देखिए, development मतलब प्रोग्रेस करना। हम जो जीवन जी रहे हैं, कहीं ना कहीं हम लोग के मन में कोई एस्पिरेशन है या फिर डिज़ायर है, कोई इच्छा है, हम चाहते हैं कि ये हो जाए, हमारा लाइफ ऐसा हो जाए। ठीक है, तो इसी डिज़ायर एस्पिरेशन को जब हम फुलफिल करते हैं तो उस सिचुएशन को क्या कहते हैं? Development कहते हैं। समझे? इतना ही development होता है। इस चैप्टर में development को बहुत ही डिटेल में समझेंगे हम लोग। फिलहाल यहाँ से एक ही क्वेश्चन बन सकता है कि डिफाइन development, तो ये दो कीवर्ड आपको याद रखना है। ठीक है, एस्पिरेशंस और डिज़ायर्स, ये दोनों को फुलफिल करते हैं। ठीक है, तो इसका डेफिनेशन में ये दो पॉइंट होना चाहिए। देखिए, development is a situation that can fulfil the aspiration या फिर डिज़ायर ऑफ पीपल। ठीक है, और it also means, uh, it is the improvement in lifestyle of people. जब लोग अपना डिज़ायर एस्पिरेशन फुलफिल करेंगे तो उनका लाइफस्टाइल भी इम्प्रूव हो जाएगा, लिविंग स्टैंडर्ड इम्प्रूव होगा। तो इस, यही दो चीज़ का जो कॉन्सेप्ट है इसको development बोलते हैं। समझे यहाँ तक? चलिए, डेफिनेशन हमने जान लिया। अब development का कुछ फीचर्स जानते हैं। Development क्या-क्या चीज़ लेके आता है, अलग-अलग लोगों के लिए अलग-अलग goals है development के लिए। इसको आप इस टेबल से समझिए। देखिए, मान लीजिए एक ऐसा इंसान है जो कि एक लैंडलेस रूरल लेबर है। ठीक है, उसके पास अपना ज़मीन नहीं है, रूरल एरिया में रहता है और वो लेबर का काम करता है। तो इसके लिए development का मतलब क्या होगा? क्या होगा कि ये ये खुश हो जाएगा? तो ये चाहेगा, चूँकि ये लेबरर है तो ये चाहेगा इसको मोर नम, uh, मोर डेज ऑफ वर्क, ज़्यादा दिन तक इसको काम मिले। ठीक है, डेली अगर काम मिल रहा है तो इसके लिए बहुत अच्छा होगा। काम मिले साथ साथ बेटर वेजेस, वेजेस भी इसको अच्छा मिलना चाहिए। इसके बच्चे को पढ़ाई के, पढ़ाई मिल जाए, ये इसके लिए development होगा। ठीक है, और साथ ही साथ चूंकि ये गरीब है तो सोसाइटी में ज़रूर इसके साथ डिस्क्रिमिनेशन होता होगा, तो ये चाहेगा कि इसको सो-, कोई भी सोशल डिस्क्रिमिनेशन फेस ना करना पड़े। ठीक है, और, अ, ये, ये भी अपने विलेज में एक लीडर बन के उभरे। विलेज में क्या होता है, पंचायत होता है, उसमें अपना रोल, इसका वॉइस को अहमियत दिया जाए। ठीक है, ये जो भी आइडियाज़ है उसको वैल्यू किया जाए। सोसाइटी में मतलब एक इज्जतदार आदमी बन के ये आए, तो ये चाहेगा, इसके लिए development का goals ये सब रहेगा। समझे? ये टेबल बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसके ऊपर डायरेक्ट एग्जाम में क्वेश्चन आता है। एग्जाम में आपको बोलेंगे कि लैंडलेस रूरल लेबरर का development goals बताइए, तो आप ये सब पॉइंट लिख सकते हैं। कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट भी अगर आपके दिमाग में आ रहा है तो वो भी लिख सकते हैं। ठीक है, चलिए दूसरा एग्जाम्पल समझते हैं। अब दूसरा एग्जाम्पल है prosperous farmer from Punjab. Punjab का एक बहुत ही रईस फार्मर है, उसके लिए development गोल क्या होगा? अब रईस है तो इसका मतलब इसका पास अपना ज़मीन होगा, तो ज़मीन में अपना खेत में अच्छा खासा ये फसल उगाता होगा, तो ये चाहेगा कि वो फसल का हाई सपोर्ट प्राइस मिले।
गवर्नमेंट क्या करती है, फसल का प्राइस तय करती है, जिसको एमएसपी बोलते हैं, मिनिमम सपोर्ट प्राइस। तो ये फार्मर्स चाहेंगे कि ये प्राइस ज़्यादा हो ताकि इनका प्रॉफिट ज़्यादा हो, फैमिली इनकम ज़्यादा हो जाए, ठीक है, तब ये मानेंगे कि हम लोग का development हुआ, ठीक है। फिर ये चाहेगा कि इसकी, इसको जो लेबरर्स मिल रहे हैं काम करने के लिए वो सस्ते मिले, हार्ड वर्किंग लेबरर इसको मिले, स्किल्ड लेबरर इसको मिले, ठीक है, तो ये बोलेगा कि मेरे लिए development हुआ। फिर आ, इनका ये भी ख्वाहिश होगा कि ये अपने बच्चों को अब्रॉड सेटल करवा पाए, तो भी ये मानेंगे development हुआ इनके लिए, समझे। अगला एग्जाम्पल है farmers who depend only on rain for growing crops. ऐसे किसान जो बारिश पे डिपेंडेंट है क्रॉप्स ग्रो करने के लिए, तो वो ये किसान को क्या चाहिए? ये चाहेगा कि इसके लिए इरिगेशन का बंदोबस्त कर दिया जाए ताकि इनको रेन पे डिपेंडेंट ना रहना पड़े। साथ ही साथ इनका क्रॉप का इंश्योरेंस होना चाहिए ताकि जब बारिश नहीं हुआ तो भी जो फसल का नुकसान हुआ उसका भरपाई वो इंश्योरेंस कंपनी कर देगा। इंश्योरेंस जब भी लेते हैं तो हमें प्रीमियम हर महीना कुछ अमाउंट पे करना पड़ता है, तो वो अमाउंट कम होना चाहिए इनके लिए, लेस प्रीमियम हो, ठीक है, और अदर फैसिलिटीज़ भी इनको चाहिए, तब ये बोलेंगे कि हमारा development हुआ। तो यहाँ पे हम अलग अलग एग्जाम्पल से समझ रहे हैं कि अलग अलग लोगों का अलग अलग development गोल होता है, ठीक है। एक और एग्जाम्पल लीजिए, एक वुमेन है रूरल एरिया की, from a land owning family, ऐसा फैमिली से बिलोंग करती है जिसके पास अपना ज़मीन है, तो ये क्या चाहेगी? तो ये चाहेगी उस ज़मीन का प्रोडक्टिविटी बढ़े ताकि इससे फैमिली इनकम बढ़ेगा, ठीक है। और वुमेन है तो वुमेन को क्या चाहिए? एम्पावरमेंट चाहिए, मतलब फैमिली में इनका वैल्यू किया जाए, ये जो भी डिसीजन ले उसको सुना जाए, ठीक है, सोसाइटी में इनका रोल और भी ज़्यादा हो। फिर ये चाहेंगे कि इनको, इनके बच्चों को अच्छा एजुकेशन मिले, इम्प्रूव्ड लिविंग स्टैंडर्ड ये चाहेगी, ठीक है, ये सब इनका development गोल हुआ। फिर अगला, इससे आप काफ़ी रिलेट कर पाएंगे, urban unemployed youth, urban area में रहने वाला बेरोजगार युवा, इसके लिए क्या चाहिए? तो चूंकि ये बेरोजगार है तो इसको सबसे पहले क्या चाहिए? जॉब्स चाहिए, अच्छा खासा वैकेंसी है इनके लिए। फिर अगर आ, इनको फिर हायर एजुकेशन, हायर एजुकेशन का अपॉर्चुनिटी मिलना चाहिए, अगर ये आगे पढ़ना चाहे, कोई स्किल डेवलप करना चाहिए तो वो फैसिलिटी होना चाहिए, वैसे इंस्टीट्यूट होने चाहिए, ठीक है। फिर इनके पास इन, इनके मन में ये भी हुआ कि आगे चल के बहुत पैसा कमा के ये अपना खुद का घर ले, ठीक है, तो ये सब इनका development goals हुआ। A boy from a rich urban family, इसके लिए development गोल क्या होगा? पैसे वाले घर से ये बिलोंग करता है, इसको मतलब एक रेप्यूटेड कॉलेज में एडमिशन चाहिए होगा, जाहिर सा बात है। इसको अपग्रेडेड फैसिलिटीज चाहिए, ये देखेगा कि ये जो कोचिंग इंस्टीट्यूट में जा रहा है वहाँ पे एसी लगा हुआ है कि नहीं, गाड़ी का फैसिलिटी है कि नहीं, ठीक है, ये वो ये सब चीज़ ढूंढेगा। फिर वैसे ही अगर एक रिच फैमिली से कोई गर्ल है तो उसके लिए development गोल क्या होगा? तो वो चाहेगी कि उसको अपने भाई इतना ही फ्रीडम मिले, ठीक है। फिर आ, वो चाहेगी कि उसको इस चीज़ का फ्रीडम मिले कि वो लाइफ में जो भी चीज़ करना चाहती है वो कर पाए, कोई इसको इंटरफेयर ना करे, ठीक है, और वो अब्रॉड में अपने स्टडीज़ को परसू कर पाए, ये सब इसके लिए development गोल हो गया।
लास्ट, कोई आदिवासी के लिए, ठीक है, इसके लिए development गोल क्या होगा, बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत बार आ चुका है इसके ऊपर क्वेश्चन। तो आदिवासी चाहेगा, ये लोग एसटी होते हैं ना, शेड्यूल ट्राइब, तो ये लोग चाहेंगे कि इनके कोई भी सोशल डिस्क्रिमिनेशन इनके खिलाफ ना हो, ठीक है। फिर ये लोग मेनली जो है प्लांटेशंस में काम करते हैं, जैसे चाय बागान हो गया, टी प्लांटेशन, उसमें काम करते हैं लेबर के रूप में। तो ये चाहेंगे कि इनको सालों भर रोज़गार मिले, ईयर राउंड एम्प्लॉयमेंट मिले, इनके बच्चों को एजुकेशन मिले, एजुकेशन फॉर चिल्ड्रेन, ठीक है, ये सब चीज़ ये चाहेंगे। चलिए, तो यहाँ पे ये जितना भी एग्जाम्पल दिया हुआ है ये सारा आपको याद होना चाहिए। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, आठों का development goals क्या क्या है आपको पता होना चाहिए, समझे, बहुत इंपॉर्टेंट। चलिए, तो अभी तक हमने जितना भी जाना इससे ये समझ में आ गया कि हर इंसान वही चीज़ चाहता है जो उसके लिए इम्पोर्टेंट है, जो उसके एस्पिरेशन और डिज़ायर को फुलफिल कर पाए। हर इंसान का अलग अलग goals होता है। इनफैक्ट कभी कभी ये goals क्या होते हैं, आपस में कन्फ्लिक्ट भी कर जाते हैं। एक इंसान है, इसका ये अलग चीज़ चाहता है, ये इंसान है, इसके लिए development के गोल अलग है। कभी कभी ये दोनों गोल ऑपोजिट होते हैं एक दूसरे के, ठीक, मतलब इसका development होगा तो इसको नुकसान हो जाएगा, और अगर इसका development होगा तो इसको नुकसान हो जाएगा, कन्फ्लिक्टिंग होते हैं, ठीक है। इसको एक एग्जाम्पल से समझते हैं। मान लीजिए कोई गर्ल है एक फैमिली में, वो चाहती है कि उसको भी फ्रीडम मिले और अपॉर्चुनिटीज़ मिले उसके भाई की तरह, ठीक, ठीक है। और वो ये भी चाहती है कि जिस तरीके से वो गर्ल घर में काम कर रही है उसका भाई भी उस, वो घर का काम करे, ठीक है। तो लेकिन उसका भाई ये क्या चाहेगा, नहीं चाहेगा। तो यहाँ पे इसका गोल और इसका गोल क्या है, कन्फ्लिक्टिंग है आपस में, समझ रहे हैं। उसी तरीके से एक और एग्जाम्पल से समझते हैं। इंडस्ट्रियलिस्ट लोग हैं मान लीजिए, इनको क्या चाहिए, अच्छा बिजली चाहिए, और बिजली कैसे आएगा, डैम्स लगा के आएगा। लेकिन जब डैम्स बनाते हैं ना तो आसपास का जो ज़मीन है वो डूब जाता है, और आसपास के लोग जो वहाँ पे रह रहे होते हैं वो लोग डिस्प्लेस हो जाते हैं, उनका ज़िंदगी थोड़ा डिस्टर्ब हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे इंडस्ट्रियलिस्ट का गोल और ये ट्राइबल्स लोगों का गोल आपस में कन्फ्लिक्ट कर रहा है। अगर इनका development करना चाहे तो ट्राइबल्स लोग का नुकसान हो जाएगा, समझ रहे। तो ये दो एग्जाम्पल से हम समझ रहे हैं कि development goals can be conflicting, समझे। तो दो चीज़ अभी तक पूरा पूरी क्लियर हो गया, two things are quite clear. पहला ये है कि different peoples, different person can have different development goals, पहला चीज़ ये हुआ। और दूसरा चीज़ ये हुआ कि what may be development for one may not be development for the other. एक के लिए development हो सकता है, दूसरे के लिए development ना हो। बात अगर ही समझ रहे। और ये development डिस्ट्रक्टिव यानी कॉन्फ्लिक्टिंग भी हो सकता है दूसरे के लिए। जैसे कि इंडस्ट्रियलिस्ट लोग चाहते हैं कि इनका development हो इलेक्ट्रिसिटी से, तो ये ट्राइबल्स लोगों के लिए डिस्ट्रक्टिव भी हो, डिस्ट्रक्टिव भी हो सकता है, समझे। तो ये दो फीचर आप याद रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट development का, ठीक है। चलिए, आ जाते हैं अगले पॉइंट पे, इनकम एंड अदर goals. ये क्या है? देखिए, ऊपर जो हमने ये टेबल भरा था, इस टेबल में ले दे के हम देख रहे हैं कि सभी चीज़ को, जितने भी अलग-अलग कैटेगरी के यहाँ पे लोग हैं, सबका अलग-अलग goals है। लेकिन गौर किया जाए तो पता चलेगा ये सभी goals जो है ना, वो मनी से सॉल्व हो जाएगा। मतलब पैसा सबको इन अलग-अलग रूप में चाहिए। पैसा अगर सबको मिलेगा तो सब अपना अपना इच्छा पूरा कर पाएंगे, समझ रहे हैं? तो वही बात यहाँ पे लिखा हुआ है। एक कॉमन चीज़ है यहाँ पे इन सभी लोगों में कि सभी लोगों को क्या चाहिए, they want more income, ठीक है। तो एक चीज़ हमें यहाँ पे समझ में आ गया कि इनकम जो है वो क्या है, कॉमन गोल है, सभी को चाहिए। मतलब development अगर करना है तो एक चीज़ तो मस्ट करना पड़ेगा हमें, वो क्या है, इनकम बढ़ाना पड़ेगा, ठीक है, पहला। इसके अलावा कुछ अदर goals भी है इनकम के अलावा, और क्या-क्या ऐसा चीज़ है जो सबको चाहिए, सोचिए ज़रा। तो वो चीज़ है यहाँ पे लिखा हुआ है। लोगों को क्या चाहिए, इक्वल ट्रीटमेंट चाहिए सबसे पहले, उसके बाद फ्रीडम चाहिए, ठीक है, वो जो करना चाहे वो कर पाए। उसके साथ साथ सिक्योरिटी चाहिए कि रास्ता में चले तो कोई आपसे कुछ सामान छीन के ना भाग जाए, कोई आपको मार ना दे, ठीक है, ऐसा सिक्योरिटी चाहिए। प्लस रेस्पेक्ट ऑफ अदर्स, उनको समाज में रेस्पेक्ट भी चाहिए। ये सब पैसा से अलग चीज़ है, लेकिन ये सब ऐसा, ऐसा goals है जो सभी लोग चाहते हैं, ये कॉमन गोल है, ठीक है। तो आपको याद रखना है, सबसे पहला कॉमन गोल क्या था, इनकम था, इनकम सबको ही चाहिए। दूसरा हमने क्या देखा, इक्वल रेस्पेक्ट। तीसरा हमने देखा फ्रीडम। चौथा क्या था, सिक्योरिटी, और पांचवा रेस्पेक्ट। ये कुछ ऐसे goals है जो सबको चाहिए, समझे। और ये तो मनी से रिलेटेड है, बाकी जो ये चारों goals थे ये, ये ऐसे चीज़ है जिस, जिसको आप पैसे से नहीं खरीद सकते हैं, ठीक है। लेकिन हमारा लाइफ जो है, हमारा क्वालिटी ऑफ लाइफ जो है, इन नॉन मटेरियल थिंग्स पे काफ़ी ज़्यादा डिपेंडेंट है, ठीक है। चलिए, अब ये ऊपर जो हमने पढ़ा था रिस्पेक्ट, सिक्योरिटी, फ्रीडम, ये सब चीज़ का क्या इंपॉर्टेंस है, इसको, इसको एक एग्जांपल से समझते हैं। मान लीजिए आपको एक जॉब मिल रहा है बहुत ही दूर दराज, दूर के, आपके घर से काफ़ी दूर एक जॉब मिल रहा है आपको, ठीक है। तो आप उस जॉब को एक्सेप्ट करने से पहले आप क्या-क्या चीज़ देखेंगे? आप देखेंगे इनकम के अलावा, सैलरी के अलावा और क्या-क्या चीज़ देखेंगे। तो आप देखेंगे कि उस जॉब में आपको आपके फैमिली के लिए क्या-क्या फैसिलिटीज़ दिया जा रहा है वो देखेंगे आप, प्लस वर्किंग एटमॉस्फेयर, काम करने का माहौल कैसा है वो देखेंगे आप, और अपॉर्चुनिटी टू लर्न, सीखने का स्कोप है कि नहीं वहाँ पे। तो बोला जा रहा है कि सिर्फ पैसा ही इंपॉर्टेंट नहीं होता है, और भी बहुत सारा चीज़ इंपॉर्टेंट होता है। एक और एग्जाम्पल लीजिए, देखिए मान लीजिए कोई एक ऐसा जॉब आपको मिला जिसमें आपको लेस पे, कम सैलरी मिल रहा है, ठीक है, लेकिन ये सैल ये जॉब में क्या है, आपको रेगुलर एम्प्लॉयमेंट दिया जा रहा है, मतलब आपको जॉब से ऐसे ही नहीं निकाल देंगे, आपका जॉब काफ़ी सिक्योर है। प्लस तो ये जॉब सिक्योर है, इससे आपको क्या मिल रहा है, सेंस ऑफ सिक्योरिटी मिल रहा है, ठीक है, आप पे किसी चीज़ का खतरा नहीं है, तो ये जॉब आप अच्छा मानेंगे, ठीक है। वही मान लीजिए कोई एक ऐसा जॉब है जिसमें हाई पे तो है, सैलरी ज़्यादा है, लेकिन कोई जॉब सिक्योरिटी नहीं है, नो जॉब सिक्योरिटी, कभी भी आपको निकाल देंगे, कोई आपको छुट्टी नहीं मिलेगा, मतलब आप फैमिली के साथ टाइम नहीं बिता सकते हैं। तो यहाँ पे आपका फ्रीडम भी कर्टेल हो रहा है और सेंस ऑफ सिक्योरिटी भी डिस्ट्रॉय हो रहा है, है कि नहीं, ख़त्म हो रहा है। तो ये जॉब को अच्छा नहीं मानेंगे। तो ये दो एग्जाम्पल से हम यही समझ रहे हैं कि पैसा ही हर चीज़ नहीं होता है, पैसे के अलावा और भी बहुत सारा चीज़ है, जैसे कि security, freedom, equal treatment, respect, opportunity to learn, ठीक है, ये सब चीज़ भी चाहिए सभी लोगों को, ठीक है। तो ये सभी जो है क्या है, कॉमन goals है। तो similarly for development people look at a mix of goals. Development के लिए भी सिर्फ एक गोल पूरा होने से नहीं होगा, गोल का कुछ बहुत सारा goals पूरा होना चाहिए। अब यहाँ पे एक और एग्जाम्पल दिया गया है वुमेन का, ठीक है, जिससे ये समझ में आए कि सिर्फ development goals एक नहीं होता है बल्कि मिक्सचर ऑफ goals होता है। पहले देखिए, मान लीजिए कोई एक ऐसा वुमेन है जो कि इंगेज्ड है पेड वर्क में, मतलब वो घर से बाहर निकल के कुछ पैसा कमा के लाती है, ठीक है, पैसा कमा रही है तो उसका डिग्निटी, रिस्पेक्ट बढ़ रहा है हाउस होल्ड में भी, सोसाइटी में भी, ठीक है। घर में रिस्पेक्ट कैसे बढ़ रहा है, घर में शेयरिंग ऑफ हाउस वर्क होगा, हो सकता है उसका पति या फिर बेटा अगर अगर के काम में उसका हाथ बटा दे, ठीक है। और जब एक कोई वुमेन घर से बाहर निकल रही है कमाने के लिए, तो धीरे धीरे सोसाइटी जो है वो वुमेन को एक्सेप्ट करना स्टार्ट कर देता है कि चलो ये नॉर्मल है, ये नॉर्मल चीज़ है कि घर की औरत भी बाहर निकल के कमा सकती है, ठीक है। तो और एक वर्किंग वुमेन को क्या चाहिए, सेफ एंड सिक्योर इन्वायरमेंट चाहिए। तो देख रहे हैं जब एक वुमेन बाहर से निकलती है तो उसके लिए development गोल क्या क्या हो गया, डिग्निटी हो गया, शेयरिंग ऑफ हाउस वर्क हो गया, ग्रेटर एक्सेप्टेंस हो गया, बाहर में कोई उसको उल्टा सीधा बात ना सुनना पड़े, ठीक है, सेफ एंड सिक्योर इन्वायरमेंट चाहिए। तो इन लोग के लिए भी development goals अलग अलग है पैसा के अलावा, समझे। तो इन सारा चीज़ से मतलब एक ही बात को बहुत सारा एग्जाम्पल से समझाया गया, एक ही कंक्लूजन निकलता है कि development goals that people have are not only about better income. Development मतलब सिर्फ बेटर अच्छा इनकम नहीं, इनकम के साथ साथ और भी बहुत चीज़ चाहिए, जिसमें से कुछ चीज़ हम आपको याद करवा दिए हैं, बताइए क्या क्या है। तो वो हो गया रिस्पेक्ट, इक्वल ट्रीटमेंट, ठीक है, और क्या चाहिए, फ्रीडम चाहिए, सिक्योरिटी चाहिए, डिग्निटी चाहिए, ये सब चीज़ चाहिए, ठीक है। चलिए, तो अभी तक तो हम सिर्फ लोगों पे फोकस कर रहे थे, अब हम पूरा कंट्री पे फोकस करेंगे, National Development, ठीक है।
लोगों में हमने क्या पढ़ा? हमने ये पढ़ा कि इंडिविजुअल्स को का goals अलग अलग होता है। तो उसी तरीके से नेशन का development के लिए, लिए भी सबका goals अलग अलग है। इसको एक अच्छे से एग्जांपल से समझते हैं। It is very important to keep in mind that different person could have different as well as conflicting notion of country's development. हम चाहेंगे कि देश इस तरीके से डेवलप करे, कोई और इंसान चाहेगा कि देश इस तरीके से डेवलप करे। तो National Development का भी जो गोल है वो भी अलग अलग होता है, ठीक है। तो क्या सब कंट्री में जितने भी लोग हैं सबका जो आइडियाज़ है वो सबको बराबर इंपॉर्टेंस देना चाहिए कि नहीं, ठीक है। क्या कोई ऐसा रास्ता निकल ऐसा रास्ता निकाला जा सकता है कि कंट्री के लिए अगर कोई डिसीजन ले रहे हैं तो ये डिसीजन देश के सभी लोगों को मंजूर हो, क्या ऐसा कोई डिसीजन लिया जा सकता है कि नहीं? Would the idea benefit a large number of people और ओनली अ स्मॉल ग्रुप? कोई अगर आ, हम लोग का जो जैसे पार्लियामेंट हो गया, कोई लॉ पास किया, कोई कानून बना, तो उस कानून से क्या देश के सभी लोगों को बेनिफिट हो रहा है या फिर कुछ ही लोगों को बेनिफिट हो रहा है? तो National Development में यही सब क्वेश्चंस के बारे में सोचा जाता है, समझ रहे हैं? मतलब development इतना ईजी कॉन्सेप्ट नहीं है कि ये ये करो देश का विकास हो जाएगा। आप जो भले, हो सकता है कि आप जो सोच रहे हैं कि ये काम करने से देश का भला होगा, हो सकता है वो काम से किसी और ग्रुप ऑफ लोगों का नुकसान हो जाए, क्योंकि हम अच्छे से ये बात जानते हैं कि development का जो goals है वो हर लोगों का अलग अलग होता है और ये goals कन्फ्लिक्टिंग भी हो सकते हैं, दूसरे के लिए डिस्ट्रक्टिव भी हो सकते हैं। बात अगर समझ रहे हैं? चलिए, इसका बेस्ट एग्जांपल हमने आगे ही पढ़ लिया कि जो इंडस्ट्रियलिस्ट लोग हैं वो लोग चाहेंगे ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी उनको मिले कम दाम में, वो चाहेंगे ज़्यादा से ज़्यादा डैम्स बने। लेकिन जो ट्राइबल्स लोग हैं जो वहाँ पे रह रहे हैं नदी के आसपास, उनका घर डूब जाएगा, ठीक है, उनका लाइवलीहुड डिस्ट्रॉय हो जाएगा, तो उनके लिए वो development नहीं होगा। तो National Development में यही सब क्वेश्चंस को डील किया जाता है कि ऐसा क्या काम कर रहे हैं जिससे ये भी खुश रहे और ये भी खुश रहे, समझे? चलिए, यहाँ पे ये डायग्राम को ध्यान से देखिए, इसके ऊपर एक बार बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चन आया था, ये डायग्राम क्या रिप्रेजेंट कर रहा है। तो यहाँ पे देख रहे हैं एक बहुत बड़ा बिल्डिंग दिख रहा है हमें ये वाला, और नीचे कुछ झुग्गी झोपड़ी दिख रहा है, स्लम एरिया जैसा दिख रहा है, कुछ गरीब लोग रह रहे हैं। तो ये लोग तो बहुत ही अमीर है, ये लोग बहुत ही गरीब है ऐसा दिख रहा है ना। तो एमसीक्यू आया हुआ था, तो यहाँ पे क्या दिख रहा है, इनकम डिस्पैरिटी दिख रहा है, ये बात आप याद रखेंगे, ठीक है। चलिए अब है अगला टॉपिक, इसमें बोला गया है how to compare different countries और states, अलग अलग कंट्री को कैसे कंपेयर करें, ठीक है। देखिए अभी तो हमने समझा इतना देर में कि development का मतलब अलग अलग होता है सब इन लोगों के लिए। तो हम कैसे किसी कंट्री को बोल सकते हैं कि ये कंट्री ज़्यादा डेवलप्ड है और ये कंट्री कम डेवलप्ड है, क्योंकि हो सकता है इसके लिए development कुछ और हो, इसके लिए development कुछ और हो। हम दोनों कंट्री को कंपेयर कैसे कर रहे हैं, तो ये कंपेयर करना आप जान लीजिए।
जब भी हम कोई दो चीज़ों को कंपेयर करते हैं ना, भले ही वो दो कंट्री ही क्यों ना हो, कंपेयर करने के लिए एक criteria ऐसा ढूंढना पड़ेगा कि इसके लिए भी एप्लीकेबल हो, इसके लिए भी एप्लीकेबल हो, समझे? तो कंट्री को कंपेयर करने के लिए हम कौन सा criteria चुने? तो देखिए, for comparing countries their income is considered to be the most important attribute या फिर criteria. हम दो कंट्री को कंपेयर करते हैं कि ये डेवलप, ये कितना डेवलप है, ये कितना डेवलप है, कौन ज़्यादा डेवलप है, ये कंपैरिजन करने के लिए हम इनकम को चूज़ करते हैं। अब आप बोलेंगे कि मान लीजिए कोई बहुत बड़ा कंट्री है और कोई बहुत छोटा कंट्री है, फॉर एग्जांपल इंडिया है ये और ये श्रीलंका है, ठीक है। अब श्रीलंका में तो लोग कम ही लोग रहते हैं, इंडिया का पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है, तो पूरा देश का इनकम निकालना मतलब क्या, देश में जितने भी लोग रहे, रह रहे हैं सबका इनकम आप जोड़ दीजिए तो टोटल इनकम मिल जाएगा, ठीक है। तो इस हिसाब से अगर निकाले तो इंडिया का इनकम लाजमी है कि ज़्यादा आएगा, श्रीलंका का इनकम कम आएगा, तो इस हिसाब से तो इंडिया ज़्यादा डेवलप्ड हो गया। तो इस लॉजिक से बोल सकते हैं कि जो कंट्री का पॉपुलेशन जितना ज़्यादा होगा उसका इनकम उतना ही ज़्यादा होगा, ये बोल सकते हैं। तो इस प्रॉब्लम को सुलझाने के लिए कुछ उपाय है, उससे पहले एक बार पहले पढ़ लेते हैं। यहाँ पे बताया गया है कि इनकम को ही क्यों चुने हम दो कंट्री को कंपेयर करने के लिए। ऐसा इसलिए है क्योंकि अगर आपके पास पैसा है ना तो आप अपना ज़रूरत का ज़्यादातर सामान खरीद सकते हैं। So greater income itself is considered to be the most important goal, समझे। हाउएवर वही बात यहाँ पे लिखा है कि, uh, since countries have different population, तो टोटल इनकम कंपेयर करना ज़्यादा अच्छा नहीं रहेगा। टोटल इनकम का जगह पे हम क्या करते हैं, एवरेज इनकम कंपेयर करते हैं। एवरेज इनकम मतलब जैसे एक इंसान ऑन एन एवरेज कितना कमा रहा है। फॉर एग्जाम्पल इंडिया में जितना भी पॉपुलेशन है सभी लोगों का इनकम हम ऐड करते हैं, कुछ रुपया आया उसको डिवाइड कर दीजिए टोटल पॉपुलेशन से, तो इससे क्या मिलेगा आपको कि ऑन एन एवरेज एक इंसान कितना कमा रहा है इंडिया में, ठीक है। इसको हम लोग एवरेज इनकम भी बोलते हैं या फिर पर कैपिटा, ये वर्ड याद कर लीजिए, इकोनॉमिक्स में बहुत फेमस टर्म है ये, पर कैपिटा इनकम। पर कैप, जहाँ भी आपको पर कैपिटा सुनने को मिले इसका मतलब समझिएगा पर इंसान, ठीक है, एक इंसान का इनकम यहाँ पे मिल जाएगा। उसी तरीके से श्रीलंका का भी जितना भी पॉपुलेशन हो, कम हो ज़्यादा हो, उसको डिवाइड कर दीजिए उसका पॉपुलेशन से, तो जितना इन टोटल इनकम हुआ डिवाइड बाई पॉपुलेशन, तो इसका भी क्या मिल जाएगा, पर कैपिटा इनकम मिल जाएगा। अब आप दोनों का पर कैपिटा इनकम कंपेयर कीजिए, जिसका ज़्यादा हुआ वो ज़्यादा डेवलप्ड होगा, समझे। तो वही यहाँ पे लिखा है we compare average income which is total income of a country divided by its population. Exam में ये डेफिनेशन आता है, ठीक है, बोलेंगे डिफाइन एवरेज इनकम या फिर average income is also called per capita income, बोलेंगे डिफाइन पर कैपिटा इनकम, तो इसका डेफिनेशन है it is the total income of country divided by its total population, समझे, total income by total population. चलिए इसके ऊपर कुछ न्यूमेरिकल क्वेश्चंस भी आता है, अभी करेंगे थोड़ी देर में, इतना समझे।
अब देखिए, एक है वर्ल्ड बैंक। वर्ल्ड बैंक एक रिपोर्ट जारी करता है जिसका नाम है वर्ल्ड development report, ठीक है। तो, अ, this criteria is used in classifying country. ये वर्ल्ड development report में बताया जाता है कि कौन कंट्री कितना डेवलप्ड है, कौन सबसे ज़्यादा डेवलप्ड है, कौन उसके बाद, कौन उसके बाद, ऐसे करके रैंकिंग दिया जाता है, ठीक है। तो ये रैंकिंग किसके बेसिस पे होता है? This criteria, मतलब ये इनकम वाला, अ, criteria पे ये रैंकिंग डिसाइड होता है। इसमें ये criteria रखा गया है कि ऐसे कंट्रीज जिनका per capita income US dollar 49,300 per annum, per annum मतलब पर ईयर, एक साल में अगर किस, किसी कंट्री का पर कैपिटा इनकम इतना है या फिर इससे ज़्यादा है, ठीक है, तो उसको हाई इनकम कंट्री बोलेंगे या फिर रिच कंट्री बोलेंगे। और उसी तरीके से अगर उसका per capita income US dollar 2500 या फिर उससे कम है तो उसको लो इनकम कंट्री बोलेंगे। हाई इनकम कंट्री किसको बोलेंगे? जिसका पर कैपिटा इनकम 49,300 इतना डॉलर हो, ठीक है, पर ईयर। या और लो इनकम कंट्रीज किसको बोलेंगे? जिसका पर कैपिटा इनकम 2500 डॉलर हो पर एनम, ठीक है, या फिर इससे कम हो, और यहाँ पे या फिर इससे ज़्यादा हो, ठीक है। तो हाई और लो के बीच में क्या आएगा? मिडिल इनकम कंट्रीज आएंगे जिनका इनकम इन दोनों के बीच में हो, ठीक है। तो इंडिया कहाँ पे आता है? तो India comes in the category of low middle income country. क्यों? क्योंकि इंडिया का पर कैपिटा इनकम कितना है? 6700 यूएस डॉलर। इंडिया का पर कैपिटा इनकम है 6700, अ, यूएस डॉलर। डॉलर कैसे लिखते हैं? एस लिख के ऐसे ऊपर से काटते हैं, ठीक है। तो आप देख रहे हैं 2500 से ज़्यादा है लेकिन इतना से कम है, तो बहुत ही, इतना से तो बहुत ही कम है, इसीलिए हम लोग क्या बोलते हैं इसको? लो और मिडल इनकम कंट्री, ठीक है। चलिए, तो ये बात आपको पता होना चाहिए, एग्जाम में इसके ऊपर एमसीक्यूज बनता है। सबसे पहला बात, वर्ल्ड बैंक एक रिपोर्ट निकालता है जिस रिपोर्ट का नाम क्या है? वर्ल्ड development report. इसमें कंट्री को बताया जाता है कि कौन rich income, high income country है, कौन लो इनकम कंट्री है, ठीक है। तो income as a main criteria use होता है यहाँ पे, ठीक है। और ये सब कुछ, अ, डेटा है, याद रखिएगा। चलिए, फिर यहाँ पे एवरेज इनकम के बारे में एक बात बोला गया है, बहुत इंपॉर्टेंट बात है। एवरेज इनकम का इंपॉर्टेंस तो आप समझ गए, इससे हम दो कंट्री को, दो चीज़ को काफ़ी अच्छे से कंपेयर कर पाते हैं। ये यूजफुल फॉर कंपैरिजन है, लेकिन इसका एक बुराई भी है ये एवरेज इनकम का। बुराई ये है कि ये डिस्पैरिटी छिपा देता है, हाइड कर देता है, मतलब जो वेरिएशन है हाई और लो का वो छिपा देता है। इसको आप ऐसे समझिए, यहाँ पे दो कंट्री दिया गया है, कंट्री ए और कंट्री बी, ठीक है।
और इस कंट्री ए में भी पाँच लोग रहते हैं, ये पाँच लोग, कंट्री बी में भी ये पाँच लोग रहते हैं, पाँचों का इनकम ऐसे ऐसे दिया हुआ है। आपको जॉब का ऑफर मिला मान लीजिए कंट्री ए और बी दोनों में, तो आप कौन सा कंट्री प्रीफर करेंगे जॉब करने के लिए? तो आप क्या करेंगे, आप फॉर एग्जांपल आप, आप तो यही सोचेंगे कि जो कंट्री ज़्यादा रिच होगा, ज़्यादा हाई इनकम वाला होगा, उसी में जाएंगे आप। तो आप अपना दिमाग लगाते हैं और आप, आप क्या करते हैं, दोनों कंट्री का एवरेज इनकम निकालने की कोशिश करते हैं। एवरेज इनकम कैसे निकालते हैं या फिर पर कैपिटा इनकम, आप सारा पॉपुलेशन का इनकम ऐड कर दीजिए, सबको ऐड किए तो आया पचास हज़ार डिवाइडेड बाई टोटल पॉपुलेशन। कितने टोटल पॉपुलेशन, एक दो तीन चार पाँच ही लोग रह रहे हैं यहाँ पे, तो डिवाइड बाई फाइव, इसको करेंगे तो आएगा टेन थाउजेंड, ठीक है। उसी तरीके से आप कंट्री बी का भी निकालते हैं, सारा इनकम ऐड किए, टोटल इनकम आ गया पचास हज़ार, नंबर ऑफ पॉपुलेशन है पाँच, तो इसका भी एवरेज इनकम आ गया दस हज़ार। तो एवरेज इनकम तो दोनों का सेम है। अब बताइए आप कौन सा कंट्री चूज़ करेंगे जॉब करने के लिए? तो आप देखेंगे, क्या देखेंगे आप? आप देखेंगे कि कंट्री ए में इसका साढ़े नौ हज़ार, इसका साढ़े दस हज़ार, नौ हज़ार आठ सौ, दस हज़ार, दस हज़ार दो सौ, और इसका इनकम बी में कैसा कैसा इनकम है, पाँच सौ, पाँच सौ, पाँच सौ, पाँच सौ, एक जन का है अड़तालीस हज़ार। तो यहाँ पे जो डिस्पैरिटी है, इनकम इनइक्वालिटी है, वो बहुत ज़्यादा है यहाँ पे देखने को मिल रहा है। लेकिन कंट्री ए में ये अच्छा, अच्छा बात है कि यहाँ पे लगभग इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम है, सबका इनकम लगभग इक्वल है, है कि नहीं? तो हम यहाँ पे एवरेज का एक बुराई निकल के आया कि एवरेज इनकम देख के हम ये नहीं बता सकते हैं कि डिस्पैरिटी कितना है। तो यहाँ पे वही लिखा है कि hence while average income is useful for comparison, comparison करने के लिए यूजफुल है, लेकिन it does not tell us how income is distributed among people. Income का डिस्ट्रीब्यूशन कैसा हुआ है, इक्विटेबल हुआ है कि नहीं हुआ है, ये नहीं बताता है एवरेज इनकम। बात तो करें समझ रहे हैं कि नहीं? चलिए, तो ये याद रखिएगा। चलिए आगे देखते हैं। अब आया, आता है income and other criteria. Income तो है ही इंपॉर्टेंट, इसके साथ साथ हम कुछ और भी चीज़ देखते हैं। जैसा कि हमने इंडिविजुअल के केस में देखा था, इंडिविजुअल को इनकम तो चाहिए, इनकम के साथ साथ कुछ और भी चीज़ चाहिए था। क्या था बताइए? सिक्योरिटी चाहिए था, रिस्पेक्ट चाहिए था, इक्वल ट्रीटमेंट चाहिए था, फ्रीडम चाहिए था इंडिविजुअल को। उसी तरीके से कंट्री के लिए भी, नेशन के लिए भी सिर्फ इनकम पर कैपिटा इनकम से काम नहीं चलेगा, उसके साथ साथ कुछ और भी देखना पड़ेगा। अब और क्या-क्या देखेंगे तो वो समझते हैं कि एग्जाम्पल से। ये टेबल देखिए, टेबल 1.3, इसमें ती-, इंडिया का तीन स्टेट लिया गया है, हरियाणा, केरला और बिहार। पर कैपिटा इनकम तीनों कंट्री का इतना, तीनों स्टेट का इतना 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 दिया हुआ है। पर कैपिटा इनकम देख के बता सकते हैं कौन ज़्यादा डेवलप्ड है। तो आप बोलेंगे पर कैपिटा इनकम हरियाणा का ज़्यादा है, मतलब ये ज़्यादा डेवलप्ड हुआ, बिहार सबसे कम डेवलप्ड हुआ, है कि नहीं?
तो ये कंक्लूजन हम बोल सकते हैं। ये चीज़ इस पूरा दो पैरा में लिखा हुआ है। अब कुछ और डेटा देखते हैं इन तीनों ही स्टेट के बारे में, ठीक है। कुछ और डेटा देखते हैं। पहला डेटा है इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट का, जिसको शॉर्ट में आई एम आर बोलते हैं। दूसरा डेटा है लिटरेसी रेट का, और तीसरा डेटा है नेट अटेंडेंस रेशियो का, ठीक है। पहले ये तीनों टर्म को समझ लेते हैं, ये होता क्या है। इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट, इन्फेंट का मतलब आप समझते ही हैं, बच्चा जो जिसका उम्र एक साल से कम है, ठीक है, उसको इन्फेंट बोलते हैं। मोर्टेलिटी मतलब मरना, ठीक है, और रेट, बढ़ने का रेट कितना है। तो इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट क्लियर, क्लियर हुआ आपको। It is the number of children that die before the age of one year out of thousand live children born in that particular year. मान लीजिए ये, ये एरिया में हज़ार बच्चे पैदा हुए, उस हज़ार बच्चे में से ऐसे कितने बच्चे हैं जो एक साल के अंदर मर गए, उतना ही, अ, बच्चा का जो नंबर होगा उसी को I M R, infant mortality rate कहेंगे, समझे। दूसरा है लिटरेसी रेट। ये क्या होता है? लिटरेसी मतलब कितना पढ़े लिखे हैं आप। तो देखिए, it measures the proportion of literate population in the seven and above age group. ये एज ग्रुप सब याद रखिएगा, ठीक है, इसके ऊपर बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनता है। लिटरेसी रेट में हम देख रहे हैं कि seven and above age group मतलब सात और उससे ज़्यादा एज वाले लोग ऐसे कितने हैं जो पढ़े लिखे हुए हैं, उसको, उसको बोलेंगे लिटरेसी रेट। और तीसरा आ गया नेट अटेंडेंस रेशियो। अटेंडेंस समझ में आ रहा है, स्कूल में कितने, समझ में आ रहा है, मतलब स्कूल में कितना लोग प्रेजेंट है क्लासरूम में। तो it is the total number of children of age group चौदह एंड पंद्रह। वेरी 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 इंपॉर्टेंट, बहुत बार इसके ऊपर क्वेश्चन पूछा जाता है कि नेट अटेंडेंस रेशियो में कौन सा एज ग्रुप लेते हैं हम, तो चौदह एंड पंद्रह साल, ठीक है। तो ऐसे कितने चौदह पंद्रह साल के बच्चे हैं जो कि स्कूल अटेंड कर रहे हैं out of total number of children, वही होगा नेट अटेंडेंस रेशियो। अब देखिए डेटा से समझते हैं, हरियाणा का इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट है तीस, मतलब हरियाणा में एक साल के अंदर अगर सौ बच्चे पैदा हो रहे हैं तो सौ में से तीस बच्चे ऐसे हैं जो एक साल के अंदर ही मर जा रहे हैं, ठीक है, काफ़ी बड़ा नंबर है ये। लिटरेसी रेट है एटी टू, मतलब हरियाणा में सौ में से, ठीक है, सौ में से मतलब ऐसे कितने लोग हैं जो सात साल और उससे ज़्यादा है जो कि पढ़े लिखे हैं, तो एटी टू, सौ में से लगभग एटी टू लोग पढ़े लिखे मिलेंगे, सात और उससे ज़्यादा उम्र वाले, ठीक है। और नेट अटेंडेंस रेशियो है सिक्सटी वन, मतलब उस स्टेट में जितना भी चौदह पंद्रह साल के बच्चे हैं, मान लीजिए सौ अगर चौदह पंद्रह साल के बच्चे हैं तो उस सौ में से सिर्फ इकसठ बच्चे ही ऐसे हैं जो कि आपको क्लासरूम में मिलेंगे। बाकी जो बचा हुआ थर्टी नाइन स्टूडेंट है वो इधर उधर क्या तो कोई काम कर रहे होंगे, नहीं तो घर में बैठे होंगे, नहीं तो कहीं खेल रहे होंगे, ठीक है। इसको बोलते हैं नेट अटेंडेंस रेशियो।
तो इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट जितना कम हो उतना अच्छा मानेंगे हम, लिटरेसी रेट जितना अच्छा हो, जितना ज़्यादा हो उतना अच्छा मानेंगे हम, ठीक है। और अटेंडेंस रेशियो भी जितना ज़्यादा हो उतना अच्छा मानेंगे, ठीक है। अब बताइए इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट तीनों स्टेट में से किसका अच्छा है? तो आप देखेंगे केरला का सिर्फ सात है, मतलब सात ही बच्चे मरते हैं यहाँ पे, तो काफ़ी अच्छा है केरला में, ठीक है। बिहार का हालत ख़राब है, हरियाणा का भी बुरा है इसमें, ठीक है। लिटरेसी रेट किसका सबसे अच्छा है? तो आप देखेंगे केरला में 94 लोग लगभग पढ़े लिखे मिलेंगे 100 में से, ये परसेंटेज में, अब जब भी परसेंटेज होता था आउट ऑफ 100, ठीक है। और नेट अटेंडेंस रेशियो में भी पर 100% लिखा हुआ है। तो देखिए लिटरेसी रेट केरला का काफ़ी अच्छा है, हरियाणा का थोड़ा बुरा है और बिहार का तो बहुत ही ज़्यादा बुरा है। और अटेंडेंस रेशियो भी देखेंगे केरला का काफ़ी अच्छा है और हरियाणा का थोड़ा बुरा है, बिहार का बहुत ही ज़्यादा बुरा है, ठीक है। तो इनकम देख के तो लगा था कि क्या कौन सबसे ज़्यादा डेवलप्ड है, हरियाणा, लेकिन जब हम इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट कंपेयर किए, लिटरेसी रेट कंपेयर किए, नेट अटेंडेंस रेशियो कंपेयर किए, तो पता चला केरला इन तीनों में आगे है। तो बोल सकते हैं कि केरला सबसे ज़्यादा डेवलप्ड है तीनों स्टेट में। समझे कि नहीं समझे तीनों का इंपॉर्टेंस? तो अब हमें समझ में आ गया कि जब हम कंट्रीज़ को कंपेयर करते हैं तो इनकम के साथ साथ और क्या क्या चीज़ देखते हैं, अदर criteria क्या है कंट्रीज़ के लिए। तो हम देखते हैं कि वहाँ पे I am R यानी हेल्थ, हेल्थ पे फोकस करते हैं कि हेल्थ कैसा है उस कंट्री या फिर स्टेट का, और हेल्थ के साथ साथ एजुकेशन, ये दो चीज़ और कंपेयर करते हैं। तो इनकम, हेल्थ, एजुकेशन, ये तीन चीज़ देख के हम नेशन के बारे में डिक्लेयर करते हैं कि वो कितना डेवलप्ड और या फिर अंडर डेवलप्ड है, समझे। तो जो अभी आपको पूरा समझा है वही सब बात ये पूरा दो पैसेज में लिखा हुआ है, आप एक बार रीडिंग मार सकते हैं। अब आ जाइए अगले टॉपिक पे, Public facilities। देखिए द एक बार पढ़ लेते हैं। How is it that average person in Haryana has more income than the average person in Kerala but lags behind in these crucial areas. हम देख रहे हैं कि हरियाणा का एवरेज इनकम ज़्यादा था केरला के मुकाबले, लेकिन केरला बाकी सब एरियाज में आगे था, एजुकेशन और हेल्थ में आगे था केरला, ठीक है। तो इसका रीज़न क्या है? तो रीज़न यही है कि सिर्फ पैसा से हर चीज़ नहीं हो सकता है। Money in your pocket can not buy all the goods and services that you may need to live. पैसा से आप हर चीज़ नहीं कर सकते हैं। कुछ कुछ चीज़ ऐसा होता है जो सब लोग चाहेगा तो ही आपको मिलेगा। फॉर एग्जाम्पल, पैसा से आप पॉल्यूशन फ्री इन्वायरमेंट ये आप नहीं खरीद सकते, साफ हवा अपने लिए नहीं खरीद सकते आप, ठीक है। या फिर आप ऐसा नहीं इंश्योर कर सकते कि आपको बिना मिलावट का दवाई मिल जाए, सिर्फ पैसा से ये पॉसिबल नहीं है, ठीक है। ये तभी पॉसिबल होगा जब सब लोग एक साथ आएंगे, सब लोग चाहेंगे तब ये पॉसिबल होगा, ठीक है।
फिर एक और एग्जाम्पल यहाँ पे दिया है कि money may also not able to protect you from infectious disease unless the whole of your community take preventive steps. इसका बेस्ट एग्जाम्पल है कोविड नाइन्टीन। इसमें सिर्फ पैसा से ही अगर लोग सुरक्षित हो जाते तो इतने लोग नहीं मरते। जब सब लोग को वैक्सीन लगा, सब लोग चाहे, ठीक है, तब जाके ये पूरा प्रॉब्लम से आप बचे हैं, ठीक है। तो actually for many in of the important things in life the best way also the cheapest way is to provide these goods and services collectively. तो ज़िंदगी में ऐसा बहुत चीज़ है जो हम अकेले ना करके अगर सब, सब लोग मिल के करें, कलेक्टिवली करें, तो वो सस्ता भी पड़ता है और अच्छा तरीका भी होता है वो करने का। आप इसका बेस्ट एग्जाम्पल लीजिए, मान लीजिए कोई एक सोसाइटी है, तो सब पूरा सोसाइटी के लिए एक चौकीदार रखना ज़्यादा अच्छा है कि हर घर में एक एक अपना अपना चौकीदार रखे, वो ज़्यादा अच्छा होगा। तो ये ज़्यादा, यही ऑब्वियस ऑप्शन है कि यही ज़्यादा अच्छा होगा, समझ रहे? तो सो, यू और एक एग्जाम्पल यहाँ पे दिया हुआ है। एग्जाम्पल ये है कि मान लीजिए आप बहुत पैसे वाले हैं, ठीक है, आपका फैमिली, आपका फैमिली चाहता है आपको पढ़ाए, लेकिन आप ऐसे गांव में रहते हैं जहाँ पे कोई पढ़ाना नहीं चाहता है अपने बच्चे को। तो क्या आप अकेले ही एक स्कूल बनवा के वहाँ पे टीचर हायर करके आप अकेले ही पढ़ सकते हैं क्या? नहीं पढ़ सकते हैं। तो आप इसलिए अभी भी आप इसलिए पढ़ पा रहे हैं क्योंकि आप जिस सोसाइटी में रह रहे हैं उस सोसाइटी के बहुत सारे लोग ये चाहते हैं कि गवर्नमेंट स्कूल्स खोले और वहाँ पे उनके बच्चे पढ़े, सारे बच्चे पढ़ पा रहे हैं इसलिए आप भी पढ़ पा रहे हैं, ठीक है। तो यही बात यहाँ पे लिखा हुआ है। तो यही जो हेडिंग था पब्लिक फैसिलिटीज़, इसी को बोलते हैं पब्लिक फैसिलिटीज़। जब सब लोग मिलकर कोई अगर कोई काम को करते हैं, जो फैसिलिटी प्रोवाइड करते हैं उसी को पब्लिक फैसिलिटी बोलते हैं, ठीक है। यहाँ पे इंडिविजुअली वो काम को कर पाना पॉसिबल नहीं होता है। तो ऊपर जो हमने देखा था केरला हर चीज़ में आगे था, मतलब हेल्थ में भी और एजुकेशन में भी आगे था। तो इसका रीज़न यही है कि, uh, it has adequate provision of basic health and educational facilities. Kerala has low infant mortality rate, इसका लो था आईएमआर क्योंकि यहाँ पे बेसिक हेल्थ फैसिलिटी वो अच्छा है, ठीक है, एजुकेशन फैसिलिटी भी अच्छा है। उसी तरीके से कुछ स्टेट ऐसे भी हैं जहाँ पे पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, मतलब जो राशन दुकान है वो काफ़ी अच्छे से फंक्शन करते हैं, बिना मिलावट का सामान बांटते हैं। तो वैसे स्टेट में हेल्थ और न्यूट्रिशन ओवरऑल स्टेट का ज़्यादा अच्छा होगा, ठीक है। वही बात यहाँ पे लिखा हुआ है, इतना समझ के छोड़िए। एक एक्टिविटी है यहाँ पे बहुत अच्छा, ये आपको इकोनॉमिक्स से, इकोनॉमिक्स में कम इंग्लिश में ज़्यादा हेल्प करेगा। बोला गया ये टेबल को अच्छे से स्टडी कीजिए, उस टेबल का बेसिस पे ये यहाँ पे फिल इन द ब्लैंक्स दिया गया है, इसको भरने बोला गया है, ठीक है। तो ये आप खुद से ट्राई कर सकते हैं और करने के बाद मेरा आंसर से आप अपना आंसर चेक कर सकते हैं कि आप सही किए हैं कि नहीं। एक बार आपको समझा देते हैं। Category of population, literacy rate for rural population, male 76% है, फीमेल 54% है। फिर literacy rate for rural children, ये बच्चों का है, ये टोटल पॉपुलेशन का था, ठीक है।
दस से चौदह साल वाले बच्चों का लिटरेसी रेट ये दिया हुआ है नाइन्टी परसेंट, ये एटी सेवन परसेंट, मेल का अलग फीमेल का अलग, ठीक है। और percentage of rural children attending school, ये स्कूल अटेंडेंस के बारे में है एटी फाइव परसेंट और एटी टू परसेंट, ठीक है। तो उस बेसिस पे ये तीन फिल इन द ब्लैंक है। ईजी है, आप कोशिश कीजिएगा आपसे हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल पहला वाला देखिए, literacy rate for all age group. All age group मतलब टोटल पॉपुलेशन का बात किया जा रहा है, तो लिटरेसी रेट कितना है इस इतना फॉर रूरल मेल्स, तो मेल्स का कितना है सेवेंटी सिक्स और फीमेल्स का फिफ्टी फोर डाल दिए, ठीक है। However, it is not just that these many adults could not attend school, but, uh, that there are dash who are currently not in school. अब यहाँ पे टोटल एडल्ट्स का बात किया जा रहा है, तो टोटल पॉपुलेशन का कितने लोग हैं जो स्कूल में नहीं गए होंगे, तो इतने लोग तो पढ़े लिखे हैं, मतलब ये लोग गए होंगे स्कूल में, नहीं गए वाले निकालने के लिए सौ में से इसको माइनस कर दीजिए, तो ट्वेंटी फोर मेल हो गया और यहाँ पे फोर्टी सिक्स फीमेल हो गया, ठीक है। दूसरा, it is clear from the table that dash percentage of rural girls and dash percentage of rural boys are not attending school. Attending school वाला ये था, ये लोग स्कूल अटेंड कर रहे हैं, तो कितने अटेंड नहीं कर रहे हैं, तो सौ में से माइनस कीजिए, गर्ल्स फीमेल के लिए होगा तो एटीन और इसको सौ में से माइनस करेंगे तो फिफ्टीन, ठीक है। Therefore illiteracy among children in the age group दस से चौदह इज एज हाई एज, ये वाला बच्चों का जो इलिटरेसी है, लिटरेसी है, इलिटरेसी निकालने के लिए सौ में से माइनस कीजिए तो कितना आएगा, मेल्स का दस आएगा और फीमेल्स का तेरह आएगा, ठीक है। The high level of illiteracy among dash age group, तो यहाँ पे किस एज ग्रुप का बात किया जा रहा है, दस से चौदह का, तो वही डाल दिए, ठीक है। तो इससे आपका कॉम्प्रिहेंशन स्किल्स भी इंप्रूव होगा। इंग्लिश में भी आता है एनालिटिकल पैराग्राफ लिखना, उसमें आपको ऐसे ही टेबल या फिर चार्ट देंगे, उसके बेसिस पे एक पैरा लिखना होगा, तो आपको ये टेबल्स स्टडी करना आना चाहिए, ठीक है। चलिए एक और यहाँ पे कॉन्सेप्ट है जिसको बोलते हैं body mass index, B M I. ये भी एक इंपॉर्टेंट, अ, नंबर है जिससे हम कंट्री का हेल्थ को मेजर कर सकते हैं, इंडिविजुअल का हेल्थ को मेजर कर सकते हैं। ये होता क्या है, body mass index निकालने के लिए आप क्या कीजिए, आप अपना वजन माप लीजिए, वेट जो कि होना चाहिए केजी में, और अपना हाइट भी माप लीजिए, हाइट होना चाहिए मीटर में, और जितना भी हाइट है उसका स्क्वायर कर दीजिए और इसको डिवाइड कर दीजिए। तो weight divided by height square, ये होता है body mass index निकालने का फॉर्मूला, ठीक है। याद रखिएगा वेट होना चाहिए केजी में, हाइट होना चाहिए मीटर में। तो divide the weight in KG by the square of height in metres, the number you get is called BMI, body mass index. अगर ये नंबर नॉर्मल है तो आप नॉर्मल है, अगर नॉर्मल, नॉर्मल से कम है तो इसका मतलब आप अंडर वेट है, और नॉर्मल से ज़्यादा है तो आप ओबिसिटी है। इसका एक चार्ट होता है, उस चार्ट में बताया गया है कि इस एज ग्रुप का इतना हाइट का वजन इतना होना चाहिए, इस एज ग्रुप का इतना हाइट का वजन इतना होना चाहिए, ठीक है।
तो उस चार्ट को देख के हम बता सकते हैं। आ, आपको अगर खुद का पता करना है तो आप सिंपली अपना हाइट और वेट निकाल लीजिए और गूगल में सिंपल सर्च कर दीजिए BMI कैलकुलेटर, वहाँ पे अपना हाइट और वेट पुट कीजिए, आपको ऑटोमेटिक निकाल के दे देगा। लेकिन एग्जाम के लिए आपको ये फॉर्मूला आना चाहिए, ठीक है। एग्जाम में इसके ऊपर न्यूमेरिकल्स भी बन सकता है। अब एक और रिपोर्ट के बारे में पढ़ेंगे जिसको बोलते हैं Human Development report. ऊपर भी हमने एक रिपोर्ट के बारे में पढ़ा था, कौन सा रिपोर्ट था? ये रहा, वो था वर्ल्ड Development report, जिसको कौन पब्लिश कर रहा था? वर्ल्ड बैंक, ठीक है। इसमें इनकम सिर्फ एक criteria था। देखते हैं ये Human Development report क्या है। Human Development report इसको पब्लिश, पब्लिश कौन करता है? UNDP, United Nation Development Programme, ठीक है, इसको यूएनडीपी पब्लिश करता है। तो ये क्या है? Publish by UNDP compares country, तो ये रिपोर्ट में भी कंट्री को कंपेयर किया जाता है based on educational levels of the people, their health status and per capita income. अच्छा, तो ये भी बहुत अच्छा रिपोर्ट है। तो Human Development report एक ऐसा रिपोर्ट है जो कि पब्लिश्ड बाय यूएनडीपी है, जिसमें कंट्रीज को कंपेयर किया जाता है on the basis of three criteria, ठीक है। वो तीनों criteria क्या है? हेल्थ, एजुकेशन लेवल्स और पर कैपिटा इनकम। ये तीन criteria के बेसिस पे कंट्री को कंपेयर किया जाता है। पहले जो हमने पढ़ा था वर्ल्ड Development report, वो कौन पब्लिश कर रहा था? उसको वर्ल्ड बैंक पब्लिश कर रहा था। ये भी कंट्री को कंपेयर ही करते हैं, लेकिन सिर्फ on the basis of one criteria, जो कि क्या था? इनकम था, समझे? तो इन दोनों रिपोर्ट के ऊपर डिफरेंस पूछा जाता है एग्जाम में कि Human Development report और वर्ल्ड Development report में क्या डिफरेंस है। तो लिख लेंगे ये दो तीन पॉइंट। चलिए, इस चैप्टर का जितना भी नोट्स है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स है, वो सब आपको मेरे वेबसाइट पे मिल जाएगा। आपको, आपको सिंपली क्या करना है, जैसे ये चैप्टर का नाम है development, तो आपको गूगल में सर्च मारना है development class 10 notes by CBSE guidance, ठीक है, या फिर development class 10 क्या चाहिए आपको, important question answer by CBSE guidance, इतना सर्च मार दीजिए गूगल में, आपको आ जाएगा पहला नंबर पर वेबसाइट, ठीक है। और ये जो पूरा N C, जो पीडीएफ है जो अंडरलाइन कर रखे हैं, ये पीडीएफ भी आप चाहे तो खुद ही अपना बुक में अंडरलाइन कर लीजिए, नहीं तो आपको, आ, मेरे वेबसाइट पर भी मिल जाएगा, वहाँ पे जाकर आप डाउनलोड भी कर सकते हैं, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पे कुछ कंट्री का कंपैरिजन दिया गया है, Human Development report से ये निकाला गया है कुछ कंट्री का लिस्ट, ठीक है। देखिए यहाँ पे ये सब कंट्री को कंपेयर किया गया है तीन criteria पे, नेशनल इनकम, ठीक है, पर कैपिटा है, ये पर कैपिटा इनकम से कंपेयर किया गया है। फिर लाइफ एक्सपेक्टेंसी एट बर्थ, ये हो गया हेल्थ का कंपैरिजन, और मीन ईयर्स ऑफ स्कूलिंग, ये हो गया एजुकेशन का कंपैरिजन। ये तीन criteria पे कंपेयर करके कंट्री का रैंक यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है, रैंक।
तो आप देख पा, देख सकते हैं कि इन सभी कंट्री में ये सब इंडिया के पड़ोसी कंट्रीज़ है। तो श्रीलंका सबसे ज़्यादा अच्छा रैंक पे है, 73 रैंक है इसका, काफ़ी अच्छा है। इंडिया का रैंक 130 है, काफ़ी नीचे है। पाकिस्तान 154, ये तो और भी नीचे है। नेपाल, बांग्लादेश, ये सब भी नीचे नीचे वाले कंट्रीज़ है, ठीक है। यहाँ पे एच डी आई रैंक लिखा हुआ है, ये एच डी आई क्या है? तो एच डी आई का फुल फॉर्म होता है ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स। इंडेक्स मतलब एक ऐसा नंबर जिससे कंट्री को कंपेयर किया जाए, ठीक है। यहाँ पे टोटल 189 कंट्रीज़ को इस criteria पे रैंक किया जाता है। लाइफ एक्सपेक्टेंसी एट बर्थ, ये एक नया टर्म आपको मिल रहा है, इसका मीनिंग समझ लेते हैं। इतना तो समझे कि ये हेल्थ को कंपेयर कर, मतलब नाप रहा है, ठीक है। तो नाम से समझिए, लाइफ एक्सपेक्टेंसी एट बर्थ, जब भी कोई बच्चा पैदा होता है तो अभी का जो फैसिलिटी अवेलेबल है उसके बेसिस पे ये बच्चा ऑन एन एवरेज कितना साल तक जिएगा, वही नंबर ऑफ ईयर्स को बोलते हैं life expectancy at birth. India का लाइफ एक्सपेक्टेंसी कितने हैं? 69.7 अप्रॉक्स बोल सकते हैं 70 ईयर्स। मतलब अगर आज के डेट में कोई बच्चा अगर पैदा होता है इंडिया में तो ऑन एन एवरेज 70 साल तक जिएगा, समझे। तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा लाइफ एक्सपेक्टेंसी कितना है? श्रीलंका का है। मतलब श्रीलंका में ऑन एन एवरेज एक इंसान 77 ईयर्स तक जीता है, मतलब श्रीलंका का हेल्थ फैसिलिटी काफ़ी अच्छा होगा ज़रूर, ठीक है। फिर ये समझ लिया हमने, इसका डेफिनेशन यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। Average expected length of life of a person at the time of birth, ठीक है। और पर कैपिटा इनकम, ये जो था इसको यहाँ पे डॉलर्स में निकाला गया है, डॉलर्स में। ये P P P purchasing power parity, ये बस इतना ही समझिए कि डॉलर्स में सभी कंट्री का इनकम निकालते हैं ताकि सब इक्वल रहे, नहीं तो इंडिया का रुपीज़ हो जाएगा, बांग्लादेश का टाका हो जाएगा, अलग अलग करेंसी रहेगा तो कंपेयर करने में मुश्किल होगा, ठीक है। सारा कंट्री को इसलिए डॉलर्स में निकालते हैं। तो डॉलर्स में निकाला गया है so that it can be compared. It is also done in a way so that every dollar would buy the same amount of goods and service in any country, ठीक है। मतलब इस तरीके से ये निकाला गया है कि ऐसा ना हो कि इंडिया में हर चीज़ महंगा हो जाए तो और तो इन्फ्लेशन बढ़ जाए तो इनकम भी ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है। उस तरीके से नहीं, इन्फ्लेशन, इन्फ्लेशन एडजस्टेड है ये डेटा। बस इतना ही बात आपको यहाँ से ध्यान रखना है। आगे कुछ यहाँ लिखा है, पढ़ लेते हैं। Sri Lanka is much ahead of India in every respect, समझ गए। Nepal, Bangladesh have low per capita income than that of India, yet they have better life expectancy. देखिए नेपाल बांग्लादेश का, हाँ नेपाल और बांग्लादेश का जो लाइफ एक्सपेक्टेंसी है इंडिया से ज़्यादा है, ठीक है। भले ही इनका पर कैपिटा इनकम इंडिया से कम है, इनकम कम है, लेकिन हेल्थ के मामले में काफ़ी अच्छा है ये दोनों, ठीक है। एजुकेशन में पीछे है हम लोग से।
तो it has made it very clear that what is important in development is what is happening to citizens of a country. It is people, their health, their wellbeing that is most important. तो ये जो रिपोर्ट था Human Development report, जिसको कौन पब्लिश किया, यूएनडीपी। ये रिपोर्ट से ये साफ साफ हाजिर हो गया कि सिर्फ इनकम से कुछ नहीं होने वाला है, आपको ओवरऑल ध्यान देना पड़ेगा लोगों पे, लोग कैसा फील कर रहे हैं, लोगों का एजुकेशन कैसा है, इनका हेल्थ कैसा है और इनका इनकम, ये तीनों ही फैक्टर इक्वली इंपॉर्टेंट है। वही बात यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। चलिए अब है आखिरी topic, sustainability of development. Sustainable development आपको इसका बारे में ज्योग्राफी में भी चैप्टर वन में पढ़ा चुके हैं। इसका डेफिनेशन जो आप ज्योग्राफी में याद किए थे वही डेफिनेशन यहाँ पे भी लिख देंगे, ठीक है। मतलब ऐसा development जो कि रिसोर्सेज को डैमेज ना करे और आने वाले फ्यूचर जनरेशन को कोई भी रिसोर्स का कमी ना हो, ऐसे development को बोलते हैं सस्टेनेबल development. अब यहाँ पे देखिए ये रहा, हम लोग ऐसे लेवल ऑफ development चाहते हैं जो कि एटलीस्ट मेंटेन रहे फ्यूचर जनरेशन के लिए, ऐसा ना हो कि उनको कोई चीज़ का कमी आ जाए। यहाँ पे दो एग्जाम्पल से समझाया गया है। पहला है ग्राउंड वाटर का। ये ग्राउंड वाटर एक ऐसा रिसोर्स है जिसका हो सकता है फ्यूचर में कमी आ जाए। हो क्या रहा है कि हमारे कंट्री में मेनी पार्ट्स में ग्राउंड वाटर का ओवर यूज़ किया जा रहा है, ठीक है। नियरली वन थर्ड कंट्री का एक तिहाई हिस्सा ग्राउंड वाटर को ओवर यूज़ कर रहा है। ओवर यूज़ समझ रहे हैं, ग्राउंड वाटर क्या है, एक रिन्यूएबल रिसोर्स है, बारिश से ग्राउंड वाटर रिचार्ज भी होता है, है कि नहीं। तो जिस स्पीड से रिचार्ज हो रहा है ना, उससे ज़्यादा स्पीड से हम इसको यूज़ कर ले रहे हैं, मतलब धीरे धीरे पानी का लेवल कम कमते ही जा रहा है। तो इसी को बोलते हैं ओवर यूज़ करना। आगे आने वाले पच्चीस सालों में कंट्री का सिक्सटी परसेंट हिस्सा ये ग्राउंड वाटर को ओवर यूज़ कर रहा होगा। तो ground ground water over use जो है ये प्रॉब्लम खासकर से एग्रीकल्चर वाले इलाके में देखा जा रहा है, जैसे कि पंजाब, वेस्टर्न यूपी और सेंट्रल इंडिया का प्लेटू रीजन, साउथ इंडिया का कुछ रीजन, कोस्टल एरियाज, यहाँ पे ग्राउंड वाटर डिप्लीशन हो रहा है, ठीक है। तो ये खतरा है। ग्राउंड वाटर एक एग्जाम्पल है रिन्यूएबल रिसोर्स का, इसको नेचर रिप्लेनिश करता है बारिश के दौरान, लेकिन तब भी एक जो रिसोर्सेज है इस पर यही खतरा है कि ये ओवर यूज़ ना हो जाए, ठीक है। अब बात करते हैं नॉन रिन्यूएबल रिसोर्स के बारे में। नॉन रिन्यूएबल रिसोर्स, ये तो नाम से पता चल रहा है, इनका अगर स्टॉक खत्म हो गया तो ये पूरा ही पूरी खत्म हो जाएंगे, ठीक है। एक फिक्स्ड स्टॉक है। लेकिन हम लोग नॉन रिन्यूएबल रिसोर्स का लगातार क्या कर रहे हैं, एक्सप्लोरेशन कर रहे हैं, ताकि नया नया सोर्स मिले और उसको हम यूज़ कर रहे हैं। जगह जगह पे हम तेल ढूंढ रहे हैं, क्रूड ऑयल, ताकि वो मिले और यूज़ करें। लेकिन जितना भी ढूंढें अर्थ पे वो फिक्स अमाउंट में है, ख़त्म हो गया तो फिर दोबारा नहीं मिलेगा, ठीक है। यहाँ पे क्रूड ऑयल का बारे में बताया गया है।
Exploration are being undertaken all the time. लगातार हम नया नया सोर्स खोजते हैं कि कहाँ पे तेल मिलेगा, कहाँ पे तेल मिलेगा। जितना भी ढूंढे वो भी तो फिक्स है, वो भी तो ख़त्म हो जाएगा आगे चल के, ठीक है। वही बात यहाँ पे लिखा है। यहाँ पे कुछ एस्टिमेट रिजर्व बताया गया है क्रूड ऑयल का कुछ कंट्रीज़ में। मिडल ईस्ट रीजन में क्रूड ऑयल रिजर्व है इतना मिलियन बैरल्स, इतना थाउजेंड मिलियन बैरल्स, जो कि लगभग सत्तर साल तक चलेगा इतना तेल, ठीक है। अमेरिका में पचास हज़ार मिलियन बैरल्स तेल है, ठीक है, जो कि द, दस साल तक चलेगा। और पूरे वर्ल्ड में इतना ही तेल है जो कि पचास साल तक चलेगा, ठीक है। The reserves would last only fifty years more, और पचास साल तक ये तेल रहने वाला है। This is for the world as a whole, पूरा दुनिया के लिए, ठीक है। लेकिन हमारा कंट्री जैसे कि इंडिया, हमारे कंट्री में तो खुद का तेल बहुत ही कम आता है। हम लोग तेल क्या करते हैं, बाहर से मंगवाते हैं, इंपोर्ट करते हैं, क्योंकि हमारे पास इनफ स्टॉक नहीं है। सिर्फ कुछ ही एरिया में तेल मिलता है इंडिया में, बता सकते हैं कहाँ? आसाम का डिगबॉय हो गया और फिर वो मुंबई महाराष्ट्र के आसपास, ठीक है। चलिए, तो ये दो एग्जाम्पल इसलिए बस दिया गया है, एक है रिन्यूएबल रिसोर्स का एग्जाम्पल ग्राउंड वाटर, ये ऊपर वाला, और दूसरा एग्जाम्पल क्रूड ऑयल का जो कि है नॉन रिन्यूएबल रिसोर्स। ये दोनों एग्जाम्पल के तहत समझाया गया है कि सस्टेनेबल development करना क्यों ज़रूरी है, समझ रहे हैं। सस्टेनेबल development नहीं करेंगे तो ये ऐसे रिसोर्स ख़त्म हो जाएंगे और हमारे फ्यूचर जनरेशन को वो चीज़ नहीं मिलेगा, ठीक है, वो लोग इस लेवल का लाइफ नहीं जी पाएंगे। तो ये दो टॉपिक भी एंड हुआ। और लास्ट में कंक्लूजन ये है कि consequences of environmental degradation do not respect national और स्टेट बाउंड्री। अगर आप इन्वायरमेंट को डैमेज कीजिएगा तो नेचर जो है वो काफ़ी बुरे तरीके से बदला लेता है। वो ये नहीं देखेगा कि ये इंडिया है ये पाकिस्तान है, वो नेशनल बाउंड्री नहीं देखता है, ठीक है, सबको बराबर इम्पैक्ट करेगा भले ही कितना ही पैसा हो, ठीक है। इसीलिए सस्टेनेबल development करना आज के डेट में बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो गया है। ये सबके लिए टेंशन बन गया है, scientist, economist, philosopher, social scientist सब मिलकर लगातार इस पर काम कर रहे हैं कि कैसे रास्ता निकालें कि जो development है वो सस्टेनेबल रहे। और ये अभी आप लोग class 10 में हैं, आप लोग के लिए बहुत अच्छा ये जानकारी है कि आप लोग पानी जब भी इस्तेमाल करें तो ज़्यादा वेस्ट ना करें। आप सिर्फ मार्क्स के लिए मत पढ़िए, कुछ चीज़ सीखिए भी, ठीक है। पानी कम से कम वेस्टेज करना है ताकि आगे चल के आप जब अपना खुद का घर बनाए, खुद का जो लाइफ जिए वो एक अच्छा लाइफ हो, इन्वायरमेंट फ्रेंडली लाइफ हो, बिजली भी ज़्यादा बर्बाद मत कीजिए, ठीक है। ये सब चीज़ आज ही से इंप्लीमेंट करना स्टार्ट कर दीजिए। चलिए, तो in general the question of development और प्रोग्रेस इज पेरिनियल। ये जो development जो कॉन्सेप्ट है, क्या करें जो development हो जाएगा, ये इतना सीधा क्वेश्चन नहीं है, इसका एक स्ट्रेट फॉरवर्ड आंसर नहीं मिलता है। ये ऑनगोइंग प्रोसेस है, आज development कुछ और है, कल कुछ और होगा, परसों कुछ और होगा, ठीक है।
तो as a member of society हमें लगातार ये क्वेश्चन करना पड़ेगा कि हम कहाँ जाना चाहते हैं, क्या हमें चाहिए और क्या goals है। ये जो डिबेट है development के ऊपर ये चलता ही रहेगा, कभी अंत नहीं होगा, समझे। इसी के साथ ये पूरा चैप्टर एंड होता है। यहाँ पे तीन एम सी क्यूज़ है। अ, पहला दूसरा तो आप, आपके लिए होमवर्क रहेगा, तीसरा वाला हम करके दिखाते हैं क्योंकि ये एम क्वेश्चन आता है इस टाइप का एग्जाम में। देखिए ये मैथमेटिकल क्वेश्चन है, क्लास सिक्स सेवन का लेवल का क्वेश्चन है। ये लिखा है कि एक कंट्री में चार फैमिली है, ठीक है। The average per capita income of this family is इतना, पर कैपिटा इनकम ये दे दिया हुआ है पाँच हज़ार। If the income of three family चार हज़ार, सात हज़ार और तीन हज़ार है, तो फोर्थ फैमिली का इनकम क्या होगा। मान लेते हैं फोर्थ फैमिली का इनकम एक्स होगा। मैथ के तरीके से सॉल्व करते हैं, बहुत तरीका है इसको सॉल्व करने का, मैथ के तरीके से करते हैं। तो क्या हो गया, आ, पर कैपिटा इनकम का फॉर्मूला क्या होता है, टोटल इनकम, मतलब चार हज़ार प्लस ये सात हज़ार प्लस तीसरे वाले का इनकम कितना था तीन हज़ार प्लस चौथे वाले का इनकम एक्स मान लिए हैं, डिवाइडेड बाई टोटल पॉपुलेशन, चार ही है फैमिली तो चार पॉपुलेशन हो गया, और, और इधर है पाँच हज़ार। बस यहाँ से आपको इक्वेशन बना के एक्स के लिए सॉल्व कर देना है। तो सात और तीन दस, चौदह, और ये हो गया बीस, चौदह में से बीस गया तो छः हज़ार आ जाएगा एक्स। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा राइट आंसर। एक तरीका तो ये है इसको करने का। दूसरा तरीका ये था आपके पास कि आप हिट एंड ट्रायल मेथड निकाल लगाइए, जैसे कि आप एक बार चार हज़ार, सात हज़ार, तीन हज़ार और ये साढ़े सात हज़ार, ये चारों को जोड़ के चार से डिवाइड कीजिए, देखिए क्या पाँच हज़ार आ रहा है कि नहीं। नहीं आ रहा है तो दूसरे ऑप्शन में शिफ्ट कीजिए, आ गया तो यही आंसर होगा, नहीं आया तो तीसरे में शिफ्ट कीजिए, ठीक है। ये तरीका था, लेकिन बेस्ट है ये तरीका, ये तरीका से आप निकाल लीजिए। चलिए, तो यही है क्वेश्चन, यहाँ से ऐसा बनेगा। बाकी ये सब क्वेश्चन भी आप कर सकते हैं, लेकिन इतना क्वेश्चन करने का जरूरत नहीं है। हम जो वेबसाइट पर डाल दिए हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर, उसमें ये सब कवर हो जाएगा, ठीक है, वहाँ से आप कर लीजिए, वो बेस्ट है। चलिए, और ये दो जो क्वेश्चन है इसके लिए ये आपके लिए होमवर्क रहेगा, दोनों का आंसर आपको मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है, ठीक है। खुद से आंसर कीजिए, देखिए आप कितना सीखे हैं। चलिए इतना ही था, फिर से बता देते हैं इस चैप्टर का नोट्स, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और under N C R T underline P D F, ये तीनों ही चीज़ आपको मेरे वेबसाइट पर मिल जाएगा। सिंपली गूगल सर्च कीजिए और वहाँ से पहला नंबर पर जो आएगा उस पर क्लिक कर लीजिए, ठीक है। चलिए एंड करते हैं। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो आपको तीन काम कर देना है। एक लाइक तो कर ही सकते हैं आप, लाइक कर दीजिए, ठीक है, फ्रेंड को शेयर कर दीजिए, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब भी कर लीजिए। चैनल पर और भी देखिए, और भी वीडियोज़ है इंग्लिश के, साइंस के और बाकी एस एस टी सब्जेक्ट के, वो भी आपको देखिए, आपको ज़रूर वहाँ से हेल्प मिलेगा। चलिए एंड करते हैं, मिलते हैं बहुत जल्द किसी और वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.